हलो फ्रेंड आज इंदू की रसोई में बन रहा है शामबर और इटली जिसके लिए हमको शामबर के लिए इतना समान चाहिए समान चाहिए क्या-क्या भिंडी है आलू है और लोकी है एक छोटा समूली है यह बैगान है यह दो प्याज है जिसको हम काट लेंगे काटने के बाद फिर बताते है यह उन्हें सारे सब्जियां इसको काट लिए आज संडे कुछ भी खा सकते हैं तो हमने सूचा यही रेश्पी बना लें हलका भूजन और सबका मन पसंद भून लेंगे इसको काट थोड़ा बड़ा बड़ा काटेंगे बिंडी को ताकि लेश न छोड़ें इतने वड़ी ठीक है ए तो हमने सामर के लिए सब्जिया सारी त्यार कर ले अब हम इटली का मसाला बनाने जा रहे हैं इटली के मसाले में क्या क्या चाहिए यह देखे यह है उरत की डाल एक कटोरी हमने उरत की डाल ले लिये और यह है चावल यह चावल है तीन कटोरी तीन कटोरी और इसको हम भीगो देंगे भीगोने के बाद पीश के बताते हैं और यह जो हमने उरत और चावल जो दिखाया था ना वह हमने अब मिक्सी में पीश लिया यह देखो इतना गाड़ा ताकि यह कल्ची छोड़े ना ज्यादा पतला नहीं होना जैनी तो वह पहने लगता है अब इसको हम चलते हैं रसोई में बनाते हैं फिर खिलाते हैं हमने सबजी शांबर के लिए काट लिया था उसके लिए सबजी तड़कने के लिए हमको चाहिए यह मेथी है यह लाल मेर्च है यह हींग है यह शांबर मसाला है यह राई है और यह थोड़ी सी इमली है इमली को गरम पानी में भिगो देंगे और यह प्याज है कटी यह कड पत्ता है और यह टमाटर है इतने समान के जरूरत पड़ती है तड़के के लिए यह इधर रख दिया और यह शांबर के लिए एक कटोरी दाल है धाई शोगरा क्योंकि हमारा सांबर ज्यादा है तो इसके हम अब चलते हैं तड़कने शांबर सब्जी शांबर मसाला जो शांबर बनाने के लिए सब्जी है उसको हम तड़केंगे यह हमने दाल शांबर का अब इसको दोलेंगे और गयस पर चड़ा देंगे अब यह हमारे दाल दोल गई है अब इसमें पानी डालेंगे मतलब दो गिलास पानी डाल दो फिर इसको हम गयस पर रख देंगे यह हमने गयस पर रख दिया और धकन लगा देंगे नमक डाल दिया थोड़ा सा हल्दे डाल देंगे अब हम बन कर देंगे अब हम तड़का लगाएंगे शामबर जो है इसकी तड़के लगा देंगे क्योंकि एक तरफ दाल उबलेगे एक तरफ सबजी भुनेगे फिर जब दोनों हो जाएगे एक साथ डाल के एक सीटी लगाएंगे अब देखो हम सबजी भुनने जा रहे हैं यह तेल हमने डाल दिया दो चम्मत तेल गरम तेल अभी नहीं हुआ है प्रीजोड़के लगा है यह एक दो टो उको जब लगाएंगे लगा है अवाएंगे लगा है यह दो तो घुआ है अवाएंगे लगा है यह हमने रही डाल दिया अब हम डाल रहे हैं इसमें मेथी राई हमारी लाल हो गई है हम दिखानी पारें थोड़ा सा चोटी रोच्पन मेथी लाल हो जाएगी तो हम लाल मिर्चा डालेंगे जब तक हम इमली को भीगो दे रहे हैं यह फुलने में भी टाइम लगता है फिर उसके बाद हम आते हैं यह हमारा तड़का लाल हो गया अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च अब हमारा मिर्चा लाल हो गया यह देखो अब हम डालेंगे इसमें कड़ी पत्ता खुच बहुत अच्छी आ रही है अब इसमें डालेंगे प्याज यह प्याज हमारा थोड़ा सा थोड़ा सा ही हम कच्छा पन रखेंगे चूंकि शांबर में प्याज मोटा मोटा जीब के निचे आना चाहिए अब सब्जी डालेंगे इसमें सारी सब्जी आ इकठाएं बूल लेंगे इसमें अगिजी आगें गिचे ज़स्ट हैं अजी क्यों धुआईब ग्याजा भागे समुआआव अब इसको हम धाग देते हैं 5 मिनद के लिए, फिर इसमें योगा मसाला होगा डालें, यह मारा चांबर का, जो सब्जी था वो रेडी होडा, धीरे देरे पके जाएगा, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा मसाला चांबर वाम जो लिया ताना, ताकि पाज मिनट लगेगा पकते होगा, अब हमारी यह दाल, जो हमने उबालने के लिए रखे थे न, वो पक्के त्यार हो गए, अब इसमें हम डालेंगे जो भूनी होई हमारी सब्जी थी, शांबर वाली दाल है, अब हम जो हमारी सब्जी देखो, भून गई है, ऐ रुको, यह क्या पकड़ना, यह गलत हो रहा, यह हमारी जो दाल उबली थी, वो हो गई, और यह सब्जी है, जो हमने बनाई थी, सांबर के सब्जी, यह डाल देते हैं, अब दाल में एक सीटी लगा लेंगे, इसमें सारी सब्जी हम डाल के, अपने हिसाब से पानी करेंगे, जितना गाढ़ा पतना खाना है, फड़ा और पई पानी पड़े रहा, यह और हम पानी, अभी गाढ़ा लग रहा, पानी डाल देते हैं, इमली का यह जो गूदा था, हमने इमली भी गोया था यह गूदा निकाल लिया, इसको डाल देते हैं, अब यह और पानी पड़ेगा, अब पानी होगे, यह अब हम गैस पे रख दिया, अब इसको हम बंद कर देते हैं, धकन लगा देते हैं, एक सीटी जब तक आएगी, तब तक हम इटली का बड़तन उतार के साफ कर लेते हैं, हेलो फ्रेंड, इटली और सांबर जो बनाया था, उसके साथ जब तक नारियल की चटनी ना हो, तो मजा किरकिरा हो जाता है, तो यह हमने नारियल छोटे-छोटे पीस काट लिये हैं, और यह थोड़े सम डालेंगे, मुमफली, मतलब 12-14 पीस, और यह मतलब एक मुठी, तो हम लाल तड़का मिर्च से लगाएंगे, लाल मिर्च से, अब इसको हम पीसते हैं, यह जार रख दिया, नारियल की चटनी ऐसे बनागी, यह भी हम डाल देंगे उसे में, अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, अब इसको मिक्सी चला देते हैं, अब अब अभी यह पीसी नहीं है, थोड़ा तोर पाइन डाल लेंगे, डाल दो थोड़ा और पाइन डाल लो तो थोड़ा सोगा, हाँ बस, अच्छे से पीस जाएगी ना, अब इन पीसी है, तोड़ी टाइट, पानी और डालना पड़ेगा, ये लास्ट में डाल के एक बर नमक डाल दो लास्ट में क्यों डाल लोगे, अब इसको अमबावल में निकाल लेते हैं, अब देखो, ये सही है, ये देखो, अच्छा बना बो टेस्ट, ये तड़का लगा देंगे, ओ, टेस्टी बन जाएगे, अब हमें चटनी के लिए तड़का लगा रहे है, थोड़ी सी कड़ी पत्ता है, दो लाल मिर्च है और राई, ये हम डाल दे रहे हैं, रिफाइन, बना लेंगे लाल मिर्च तोड़के, थोड़ी सी फ्राई डाल देख, कड़ी पत्ता डाल देख, अब हमारा तड़का तियार होगा, हम इसमें डाल देते हैं तड़के में, वाँ, कितना स्वाद लगे है, अब हमारा लग रहा शांबर का तड़का, शांबर हमारा उबल चुका है, और ये देखो, रिफाइन डालेंगे, एक सोटा चम्मा, ये हम बाद में हींग का तड़का लगाएंगे, जिससे हमारी खुस्पू पूरी, पूरी घर में महार जाए, ये है राई, बड़ा लास में लगा देंगे ना, बगार देंगे, इसको होलते हैं, तो उसका टेस्ट कुछ अलगी आ बड़ा जाता अब फिर शकड़ी पता डालने चाहिए थोड़ा चाहिए, सब्जी में बड़ा ताजी कुछ भू आएगी ना, इसके लिए, एक हालान में से डाल दिया, खड़ा, अब ये हमारा तड़का त्यार हो गया, अब हम डालते हैं, देखे इसमें तड़का अब हम इटली बना के चांबर, नारियल की चटने, तीनो एक साथ खाएंगे, फिर आपको बताते हैं, अब इटली बनाएंगे, ये जो हमने पेश्ट बनाया, उरत की दाल और चावल के, हमने इसको आठ घंते भीगो के पीस के रख दे, पीसा था, खमीर उठ गया, अब हमें बनाने जा रहे हैं, जाएंगे, शाचा है, साचे में डालते हैं, ऐक एककल्छी, अब जो इटली का साचा हैं, इसमें सारे में भर लेगे, भरके फिर इस पीसा जो कूकर, आप कूकर में भी जिसमें खाना बनाते हैं, फास लीटर के कुकर में भी तीन लीटर कलक से साचे ला सकते हैं, और हमारे पास ही इटली का कुकर है, उसमें हम बनाएंगे, ये साचा है न, ये तीन चार का साचा है मारे पास, आप इसको जो ये स्टेंड है न, ये ये कुकर में भी रखके बना सकते हो, अगर आपके पास इटली का कूकर नहीं है तो इसको लोक कर दिया अब यह हमारा ना इटली का कूकर है यह देखो इसमें हमने पानी डाल दिया पानी डाल दिया यह उबल रा पानी अब इसमें हम डालेंगे यह साचे इसको दस मिनट सीम बाच पर पकड़ने देंगे यह डाल दिया और इसको हम ढाक देंगे इसमें लग जाएगी सीटी दस मिनट में अगर आपके पास यह नहीं तो ऐसे कूरकर में भी डाल सकते हो सीटी लगा दो यह हमारी सामबर इटली और इसकी चटनी नारियल के त्यार हो गई है अब एक खाते हैं हम फिर बताएंगे टेस्ट कैसा चलिए आप भी खाईए मज़े लीजिए और लाइक सास्क्राइब जरूर करिएगा बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा जैमा तक